M Hidayatullah, M Hidayatullah, justice M Hidayatullah, Mohammad Hidayatullah. Bharat के प्रथम मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे ये, CJI, first Muslim CJI. Okay, इसके बाद इनका पूरा नाम क्या है बताया मैंने, जस्टिस मोहम्मद हिदायतुल्लाह। 25 फरवरी 1968 को ये भारत के 11वें मुख्य न्यायाधीश सीजीआई बने, ठीक है, अड़सठ में बने और 70 दिसंबर 1970 तक ये इस पद पर रहे। ये भारत के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं और, और उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। एकमात्र ऐसे जस्टिस जिनको दोनों पदों पर रहने का मौका मिला है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। प्रथम जो राष्ट्रपति बने थे, क्योंकि राष्ट्रपति भी दो बार बने थे एम हिदायतुल्लाह, 1969 और 1982। तो 1969 के अंदर जब डॉक्टर जाकिर हुसैन जो उस टाइम के राष्ट्रपति थे, उनकी मृत्यु हो जाने से वीवी गिरी के रिजाइन देने की वजह से इनको इस पद पे रहने का मौका मिला, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ बयासी, 1982 के अंदर राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, ये क्या है, इनके इलाज के लिए अमेरिका चले जाते हैं, तो उनके वजह से क्या है, इनको ये पद दिया जाता है। इसके बाद भारत के उपराष्ट्रपति भी रहे, ये बताया मैंने, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति रहने वाले एकमात्र सुप्रीम कोर्ट के जज एम हिदायतुल्लाह जो उपराष्ट्रपति रहे 1979 से 1984 तक। एकमात्र ऐसे जज जिनको राष्ट्रपति बनने का मौका भी मिला और उपराष्ट्रपति बनने का भी मौका मिला, मुहम्मद हिदायतुल्लाह, जस्टिस मोहम्मद हिदायतुल्लाह सीजीआई।